तो हेलो गाइज, आज की इस वाले वीडियो में हम जानने वाले हैं queen medusa की मैरिज कब हुई और queen medusa कब प्रेग्नेंट हुई थी और queen medusa की बेटी कौन है, इन सभी के बारे में हम इस वाले वीडियो में जाने वाले हैं। तो चलिए बिना कोई देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। queen medusa और Xiao Yan के अलग होने के छठे वर्ष में सोल पैलेस ने लायन अंडरवर्ल्ड संप्रदाय के साथ मिलीभगत की और यान लीग पर हमला करना शुरू कर दिया, जहां medusa स्थित था। Xiao Yan को इसके बारे में जानने के बाद उसने बचाव के लिए तीस से अधिक डू जून बिजली घर लाए। जुआन हुआन किले पर केलिन ने शहर के बाहर लड़ाई को गंभीरता से देखा। बाद में अलगाव के छह साल काली शर्ट वाले लड़के का आंकड़ा अब भी गूंज रहा है उसके मन। जब Xiao Yan ने यानमिंग की स्थापना की, उसने यानमिंग और जियो परिवार को केलिन को सौंप दिया। हालांकि Xiao Yan का जाना अपने पिता और शिक्षक को बचाने के लिए था। केलिन एक बेटी के रूप में उसके लिए न केवल एक बेटी को जन्म दिया, बल्कि यान लीग को इतने बड़े पैमाने पर खींचने में उनकी मदद की। इस तरह के बलिदान को गहरा स्नेही और धर्मी कहा जा सकता है। जियोडिंग पर पक्ष ने गंभीरता से कहा, केलिन, इन साल आपने यान एलायंस और जियो परिवार के लिए इतना भुगतान किया है। यदि आप इस कठिन समय से गुजरते हैं, मैं निश्चित रूप से Xiao Yan को हमारे जियो परिवार से शादी करने दूंगा। जब शब्द गिर गया, केलिन की आंखें एक जटिल नजर से भर गईं। वह नाग लोगों की रानी है, उसके खून की विरासत उसे उस व्यक्ति के प्रति वफादार बना दिया जिससे वह प्यार करती थी। भले ही Xiao Yan मर गया, वह अब भी केलिन के मन में गहराई से बसा होगा। पहले से केलिन ने यान एलायंस के सैनिकों को लिया और लायन मिंग संप्रदाय के खिलाफ एक हताश लड़ाई शुरू की। एक छाया की छाया ने पूरे जुआन हुआंग किले को ढक दिया। इस पल लायन मिंग संप्रदाय में तीस से अधिक डूजून हैं और यान लीग में केवल एक दर्जन डूजून, इसलिए इस लड़ाई में केलिन का नुकसान स्पष्ट है। बस जब जियो जियो को दुश्मन ने पकड़ लिया था, Xiao Yan आखिरकार जब वह वापस आया, उसने जियो जियो को गले लगाया और फिर डू जून को थप्पड़ मारा, जो जियो जियो को अपनी हथेली से पकड़ने आया था। खून की उल्टी करने के लिए चौंक गया। जब पिता और बेटी मिली, Xiao Yan अचानक उत्तेजना के स्पर्श में फूट पड़ा। उसने चुटकी ली और कहा, क्या आपको पता है कि मैं कौन हूँ? छोटे जियो ने Xiao Yan को गंभीरता से देखा और फिर फुसफुसाया कि तुम पापा हो। जैसे शब्द गिरे, Xiao Yan का दिल कांप रहा था। पिता की प्यार एक ज्वार की तरह आया। Xiao Yan की वापसी के साथ के लोग यान एलायंस जल्दी से उच्च लड़ाई लड़ी। कैलिन भड़क गया। उसने जियो जियो को गले लगा लिया और Xiao Yan को जटिल निगाहों से देखा और उसकी आवाज में थोड़ा क्रोध और शिकायत के साथ कहा, मैंने सोचा था कि तुम वापस नहीं आओगे। केलिन को इस तरह देखकर जियोली ने कहा एक गहरी आवाज में, दाओ तीसरा भाई, इन वर्षों में मेरी भाभी के लिए यह आसान नहीं रहा है। यदि आप दूसरों को धमकाते हैं मेरे सबसे बड़े भाई और मैं सबसे पहले मना करते हैं। कैलिन को कवच में देखते हुए Xiao Yan के मन में क्षमा का भाव आया। उसने धीरे से केलिन को गले लगाया और धीरे से कहा, सॉरी। सुनने के बाद कैलिन नाक की नोक अचानक थोड़ी खट्टी महसूस हुई। वर्षों से नाराजगी Xiao Yan की वापसी के साथ स्वतः ही समाप्त हो गया। Xiao Yan ने जियो जियो के छोटे गाल पर चुटकी ली और कहा, हल्की मुस्कान, मेरी अच्छी बेटी, अपनी माँ का पालन करें और फिर इसे तुम्हें सौंप दो। डैडी खत्म करने के बाद बोला जा रहा है। Xiao Yan ने शून्य में कदम रखा। उसने इंद्रधनुष की तरह जोश के साथ युद्ध में प्रवेश किया। आज उसके चार अलग अलग प्रकार हैं आग की, और उसकी खेती आठ सितारा डू जून के चरम पर पहुंच गई है। भीषण युद्ध के बाद Xiao Yan के पक्ष ने शानदार जीत हासिल की। विजय जो तियानजुन सीधे थे मारा गया और चौथे तियानजुन को भी Xiao Yan ने पीट पीट कर मार डाला। लड़ाई खत्म हो गई थी। Xiao Yan तुरंत कैलिन और उसकी बेटी के पास आया। अचानक जियो जियाओ क्सियाओ की भौहें चमक उठीन और एक रंग बिरंगा सांप निकला। Xiao Yan ने सांप का पत्र उगल दिया और केलिन ने समझाया कि सात रंग का निगलने वाला अजगर पूरी तरह से मेरे कब्जे में नहीं था। जियो जियो के शरीर की मदद से उसकी आत्मा का पुनर्जन्म हुआ था और बदले में इसकी शक्ति पूरी तरह से जियो जियो द्वारा उधार ली जा सकती है, यानी जियो शियाओई डूजोंग की ताकत के साथ पैदा हुए Xiao Yan यह सुनकर बहुत खुश हुआ। आखिर रंग बिरंगे सांप ने भी उसके साथ लंबा सफर तय किया है। अब उसकी बेटी के शरीर की मदद से उसका पुनर्जन्म हुआ है। स्वाभाविक रूप से यह है एक सुंदर चीज भी। केलिन की तरफ जाते हुए उसने कहा धीरे से, बड़े भाई ने कहा कि चलो एक साधारण जियो परिवार की शादी है जो हमारे जियो परिवार में आपसे शादी करने के रूप में माना जाता है, तुम क्या सोचते हो? Xiao Yan के अचानक शब्दों को सुनकर केलिन का नाजुक शरीर थोड़ा कांप उठा। केलिन के कुछ सख्त शरीर को देखते हुए Xiao Yan ऊपर चला गया धीरे से। केलिन के सामान्य रूप से ग्लैमर्स गाल एक अत्यंत दुर्लभ क्रिम्सन बन गया। Xiao Yan का दिल गर्म था केलिन की भावनात्मक आंखों में अगला मैं के लिए धीरे से चूमा। कुछ समय गर्म कमरा चुपचाप वसंत की भावना से भर गया। जल्दी जियो डिंग और जियोली के तत्वावधान में Xiao Yan और केलिन ने एक साधारण शादी की। शादी भव्य नहीं थी, केवल सबसे बड़ा भाई और दूसरा भाई मौजूद थे, लेकिन यह गर्मी से भरा है। कोई बात नहीं क्या। केलिन का जियो परिवार और यान लीग के लिए वर्षों से समर्पण है। Xiao Yan को दोषी महसूस कराने के लिए काफी है और यह उपाधि उसके लिए सबसे अच्छा मुआवजा है। इस पल केलिन के आंसू गिर गए। मुश्किलें और खतरा अंत में घर के स्वामित्व में प्रवेश किया। बाद के दिनों में तीन Xiao Yan भाइयों अक्सर एक शांत आंगन में शराब पीते थे, जबकि केलिन जियो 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 के साथ ज्यादा दूर नहीं खेला। Xiao Yan ने इतने सालों तक शांतिपूर्ण जीवन का आनंद नहीं लिया था। खुशी के दिन जल्दी बीत गए। जल्दी Xiao Yan कैलिन और जियो जियो के साथ झोंगझो लौट आया। जिंगयुन मंडप के हॉल में Yao Lao ने जियो जियो को कुछ आश्चर्य से देखा। उसने Xiao Yan से कहा, क्या ये तुम्हारी बेटी है? मिलते हैं। Yao Lao की अभिव्यक्ति देखकर Xiao Yan मुस्कुराया और सिर हिलाया। आखिरकार Xiao Yan की कार्यकुशलता बहुत तेज थी। में एक कुछ साल उनकी बेटी इतनी बूढ़ी थी जो वाकई हैरान कर देने वाला है। याओ लाओ की आंखें हिलती रहीं और जल्द ही वह कैलिन पर तय किया गया था। एक मजाकिया मुस्कान के साथ, मैं सच में इसकी उम्मीद नहीं थी। उस समय आपकी पत्नी ने आपसे मृत्यु की हद तक घृणा की थी। अगर यह बूढ़े आदमी के लिए नहीं था, मुझे डर है कि आप नहीं जान पाएंगे कि आप कितनी बार मर चुके हैं। बाद में याओ लाओ के शब्दों को सुनकर केलिन के बर्फीले गाल थोड़े लाल थे। वह और याओ लाओ ने भी बहुत संघर्ष किया, लेकिन उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि वह बूढ़ा आदमी जो उससे थोड़ा अधिक बलवान था वास्तव में इतना शक्तिशाली था। तुरंत कैलिन ने जियो को अपने गुरु को बुलाने के लिए कहा। यह सुनकर जियो ने याओ लाओ को बड़ी काली आंखों से देखा और झपका दिया। फिर से डरपोक कहा जाता है मालिक दाओ। जियो की आवाज सुनकर एक प्यारी सी मुस्कान दिखाई दी। याओ लाओ का चेहरा उसके पास नहीं था, बच्चे और कोई बेटियां नहीं। वह लंबे समय से Xiao Yan को अपना पुत्र मानता था और Xiao Yan की बेटी स्वाभाविक रूप से उसकी पोती की तरह थी। एक खास तरह का प्यार होता है। याओ लाओ ने आगे कदम बढ़ आया और जियो जियो को दयालु चेहरे से सहलाया। वह मुस्कराया और कहा, आपके पास एक मजबूत आत्मा और एक मजबूत काया है। मैं भविष्य में बूढ़े आदमी को इस लड़की को प्रशिक्षित करने दूंगा। याओ लाओ के गंभीर रूप को देखकर Xiao Yan उदासीनता से मुस्कुराया। और इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर खत्म होता है। और वीडियो कैसा लगा जो हमें कमेंट करके ज़रूर से बताना और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं मिलता हूं अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。